हाय एवरीवन, कैसे आप सब लोग? आई होप आप सब लोग एकदम बढ़िया होंगे। सो, आज की क्लास जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप जो है शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा, बिकॉज जो भी सारे students CUET PG history exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें पता चल जाएगी, कोई भी डाउट नहीं रहेगा। ट्रस्ट मी, मैंने कोशिश करी है कि सारी चीज़ें मैं इंक्लूड कर सकूँ, जितने भी अभी तक मेरे पास क्वेरीज आई है, डाउट्स आए हैं, उन सभी को कंपाइल करके मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाई जाए जिससे आप सभी के जो भी डाउट्स है वो जो है क्लियर हो जाए। सो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले मैं आप सभी के साथ डिस्कस करना चाहूँगी कि अगर आप सब लोग, अगर आप सब लोग जो है एम ए इन हिस्ट्री करना चाहते हैं तो आपको CUET PG का एग्जाम देना पड़ेगा। कौन से क्वेश्चन पेपर कोड में? आप क्वेश्चन पेपर कोड जिसमें आप एग्जाम देने वाले हैं वो होगा क्वेश्चन पेपर कोड। सबसे बड़ा कंफ्यूजन तो यही रहता है कि मैम कौन से क्वेश्चन पेपर कोड में हमें CUET PG का एग्जाम देना है। तो आप HUQP09 ये जो क्वेश्चन पेपर कोड है इसमें आप सभी को एग्जाम देना है अगर आपको आगे जाके एम ए इन हिस्ट्री करनी है। ठीक है, इतनी सी बात। वहीं पर अब इस एग्जाम में क्या-क्या चीजें आती है, मार्किंग स्कीम अक्सर क्या रहती है, तो आप देखोगे नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके कितने आएंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके 75 क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, 75 क्वेश्चंस आएंगे। आपको टाइम कितना मिलेगा, 105 मिनट्स मिलेंगे, 105 मिनट्स आपको यहाँ पर मिलेंगे। अच्छा, अब यहाँ पर बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं मैम इसमें सिर्फ आ, इसमें क्या करंट अफेयर्स वगैरह भी आता है? वो पहले आया करता था जब 100 मार्क्स का पेपर होता था, current affairs, maths, quants, reasoning, अब नहीं आता है। तो ये ओनली डोमेन रिलेटेड क्वेश्चंस, ठीक है, मैं लिख भी देती हूँ, only history domain related questions जो है पूछे जाएंगे। ठीक है, आपको 105 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा। ठीक है, नंबर ऑफ क्वेश्चन पता चल गया, टाइम पता चल गया, टोटल मार्क्स कितने रहेंगे, टोटल आपके 300 मार्क्स का पेपर रहेगा। आपको 300 में से कितने स्कोर करने चाहिए, 200 प्लस तो करने ही चाहिए। मतलब मैं बोलूंगी एक्सपेक्टेड आप कितना ट्राई करो, कितना आप ट्राई करो कि स्कोर करने का, 200 प्लस आपको ट्राई करना है स्कोर लाने का 300 में से। ठीक है, वहीं पर सही मार्क करने, मतलब अगर आप क्वेश्चन को सही देते हो, करेक्ट आंसर पर आपको क्या मिलते हैं, करेक्ट आंसर पर आपको प्लस फोर मार्क्स मिल जाते हैं। अगर आप रॉन्ग आंसर देते हैं तो नेगेटिव मार्किंग है, रॉन्ग आंसर देते हैं तो माइनस वन की नेगेटिव मार्किंग जो है आपकी हो जाती है। ये चीज आपको याद रखनी है। तो ये बात हो गई हमारी मार्किंग स्कीम की, इतनी बात समझ आ गई। आगे चलते हैं, आगे रहता है एग्जाम पैटर्न में कंफ्यूजन कि एग्जाम पैटर्न क्या रहता है, मैम किस तरीके के क्वेश्चंस जो है पूछे जाते हैं। तो देखो एग्जाम पैटर्न यहाँ पर आप देखोगे तो आपको जो एग्जाम पैटर्न में ना अलग-अलग जगहों से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आपको एंशिएंट इंडिया से भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, एंशिएंट हिस्ट्री से, एंशिएंट हिस्ट्री से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। आपको मिडवल से देखने को मिलेंगे, मिडेवल से देखने को मिलेंगे, मॉडर्न से देखने को मिलेंगे, और आपको जो है वर्ल्ड हिस्ट्री से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। किस टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं? सिंपल क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे, सिंपल एमसीक्यूज जो होते हैं जो आज अभी तक आप देते हुए आए हो। आपको जो है स्टेटमेंट बेस्ड एमसीक्यूज भी देखने को मिलेंगे, स्टेटमेंट बेस्ड, ठीक है। एजर्शन रीजनिंग वाले, एजर्शन रीजनिंग वाले भी आपको देखने को मिलेंगे, इस टाइप के क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। क्रोनोलॉजी वाले टाइप्स के क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे। क्रोनोलॉजी में लगाओ कि पहले क्या हुआ फिर क्या हुआ, क्रोनोलॉजी टाइप क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। और आपको match the following type of questions भी देखने को मिलेंगे, match the following type of questions भी देखने को आपको मिलेंगे। तो इस तरीके का पैटर्न जो है आपका रहेगा, ठीक है। वहीं पर आगे चलते हैं, syllabus क्या रहेगा? syllabus यहाँ पर मैंने आपके लिए अटैच कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया से क्या क्या चीजें आएगी। Stone age, Palaeolithic, Mesolithic, Neolithic, Chalcolithic, Indus Valley civilization, ancient Indian empire, Haryanka, Shishunaga, Nanda dynasty, age of religion, Buddhism, Jainism, Mauryan age, post Mauryan period का सब कुछ आएगा। आप देख रहे हो बहुत ज़्यादा डिटेल में खरवाल, सातवाहन, तमिल सेटा, संगम, उनका administration, economy, art and architecture, ये सारी चीज़ें जो है पूछी जाएगी। वहीं पर आगे चलते हैं। आगे अगर हम बात करें आपको देखने को मिलेगा गुप्ताज, वकाटाज, वर्धान्स, इन सबका society, administration, society and culture, regional states during Gupta era, Kadambas, Pallavas, Chalukyas of Badami, Palas, Senas, Rashtrakutas, उनकी पॉलिटी, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन। अर्ली मिडेवल इंडिया में आपको major political developments in northern India, the rise of Rajputs, Cholas, administration, village economy, society, Indian feudalism, agrarian economy, urban settlement, ये सब देखने को मिलेगा। मिडेवल हिस्ट्री में भी आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। दिल्ली सल्तनत हो गया, मुगल एम्पायर हो गया, भक्ति मूवमेंट, सूफी मूवमेंट, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, जो कि आप अक्सर आपने आइडिया आपको होते हैं मिडेवल में हम क्या क्या पढ़ते हैं, ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। वहीं पर मॉडर्न हिस्ट्री का syllabus, मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी भी हम कवर करेंगे, कॉलोनियलिज्म, ब्रिटिश राज, British expansion, imperialism, social and culture development, economic impact in British period, settlements, industrialisation, social and religious reformers के बारे में भी बात करेंगे। वहीं पर फिर हम मॉडर्न हिस्ट्री में नेशनल मूवमेंट इन इंडिया, भाई यहाँ से तो क्वेश्चन आता ही आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। वहीं पर जो गांधी एरा आया था 1915 में, गांधी जी के आने के बाद, वो सारी चीज़ें पढ़ेंगे। Constitutional development, struggle for freedom, और फिर आप वर्ल्ड हिस्ट्री में आप देखोगे यूरोपियन हिस्ट्री थोड़ी सी कवर करेंगे, French revolution, England, इंग्लैंड के बारे में पढ़ेंगे, American and Russian revolution, world war one and world war two के बारे में भी चीज़ें पूछी जाती है। कम पूछी जाती है बट पूछी जाती है, कवर तो करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये सारा जो है आपका syllabus रहता है डिटेल में। अब बात रहती है कि टॉप यूनिवर्सिटीज़ कौन कौन सी है जहाँ से आप एम ए हिस्ट्री कर सकते हो। इससे रिलेटेड मैंने एक स्पेसिफिकली अलग भी वीडियो बना रखी है, आप चैनल पे जाके जो है देख सकते हैं, यहीं पर आपको वीडियोस वाले कॉलम में दिख जाएगी। बट जो टॉप यूनिवर्सिटी जो बच्चे टारगेट करते हैं वो डी यू रहती है, बी एच यू रहती है एंड जे एन यू। ये तो टॉप फेवरेट, फेवरेट होगी ना कि इन्हीं में से सबसे बच्चों का मेन टारगेट यही रहता है। देखो यही तीन बेस्ट टॉप यूनिवर्सिटीज़ है जो कि आप C U T P G H U Q P zero nine exam देकर इन तीनों यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन जो है ले सकते हैं। ये टॉप यूनिवर्सिटीज़ है। इससे रिलेटेड मैंने डिटेल वीडियो बनाई है कि कितनी सीट्स है, कितनी सीट इनटेक है उससे रिलेटेड, ठीक है, कितनी सीट इनटेक्स यहाँ पर अवेलेबल है, क्या एलिजिबिलिटी है, ये सारी चीज़ें जो आपको पता चल जाएगी। बिलिटी, ठीक है, इससे रिलेटेड वीडियो भी जो है मैंने अलग से बनाई हुई है, आप एक बार देख सकते हैं। वहीं पर आगे देखते हैं स्टैंडर्ड बुक्स। अब बहुत सारे बच्चों का ये डाउट है कि मैम बुक्स कौन सी यूज़ करें, कौन सी बुक पढ़े। आप हमें ना एक बुक बता दो जिसको हम पढ़ के जो है एकदम एग्जाम को एकदम उड़ा डालें। तो देखो एक बुक नहीं है एज सच, आपको अलग-अलग मल्टीपल रिसोर्सेज का यूज़ करना पड़ेगा। सबसे बेस्ट, अगर आपने ग्रेजुएशन ऑलरेडी हिस्ट्री में ही करी थी तो आपके जो ग्रेजुएशन की बुक्स है ना उनको यूज़ करो, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अपने नोट्स बनाए थे उनको यूज़ करो। आपने अपने ग्रेजुएशन में कभी कोई नोट्स बनाए हो, लग तो नहीं रहा मुझे कम ही चांसेस है, बट आप यूज़ करो। बट वही लोग जिन्होंने, आ, जिनको हिस्ट्री में इंटरेस्ट है, उन्होंने ग्रेजुएशन हिस्ट्री में नहीं करी है बट चाहते हैं कि आगे जाके हम हिस्ट्री में मास्टर्स करें, तो देखो आपके पास थोड़ा आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि आपने ग्रेजुएशन में भी नहीं पढ़ा, तो इंटरेस्ट है तो आपको ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें आती होगी, बट आपको थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। वहीं पर इग्नू के नोट्स हो गए जो कि ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं, आप नेट पे डालोगे कोई सा भी टॉपिक आपको इग्नू के नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे, बहुत ही डिटेल्ड नोट्स होते हैं, अगर आप उनको पढ़ लोगे तो भाई सब कुछ चीज़ें आ जाएगी आपको, ठीक है। वहीं पर आप अगर यूपीएससी एस्पिरेंट्स है, बहुत सारे यहाँ पर बच्चे यूपीएससी एस्पिरेंट्स भी होंगे जो कि सोच रहे होंगे कि हम साथ-साथ कॉलेज भी कर ले और यूपीएससी की तैयारी भी कर ले, तो आपके जो नोट्स हैं वो आपको बहुत काम आएंगे। हिस्ट्री के जो नोट्स हैं वो जो है आपके लिए अच्छे रहेंगे। वहीं पर जो यूजीसी नेट एग्जाम है ना, उनके जो एमसीक्यूज है वहाँ से प्रैक्टिस आप करोगे तो सही रहेगी। वैसे तो मैं कराऊंगी ही प्रैक्टिस, तो जो पीवाईक्यूज है, क्योंकि अभी एक दो साल ही हुए हैं होते हुए CUET PG के एग्जाम को, तो इतने पीवाईक्यूज हमारे पास है नहीं, बट कोई बात नहीं, जो यूजीसी नेट के जो क्वेश्चंस है उनको भी हम करेंगे तो बहुत आराम आपको जो है हेल्प मिलेगी। बहुत सारे बच्चे जो यहाँ पर अभी CUET PG की तैयारी कर रहे हैं वो यूजीसी नेट भी देंगे, तो मैं यही बोलूँगी कि अभी एक बार लगकर तैयारी कर लो, अच्छे से तैयारी कर लो, जिससे आपका आगे का जो यूजीसी नेट होगा वो एकदम से ऐसे फटाफट जो है निकल जाएगा और आप आगे जाकर प्रोफेसर बनना चाहते हो, पढ़ाना चाहते हो, तो आपका जो, आपकी जो जर्नी है बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। एक बार लगकर बस अच्छे से नोट्स बना लो, अच्छे से पढ़ाई कर लो डिटेल में, ठीक है। अब स्ट्रैटेजी क्या रहनी चाहिए आपकी? <coughs> देखो स्ट्रैटेजी क्या है, सबसे पहले तो आप syllabus से फेमिलियर हो जाओ। syllabus से फेमिलियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे ज़्यादा syllabus से फेमिलियर हो जाओ कि क्या पूछा जाएगा, कैसी चीज़ें पूछी जा रही है, वो हो जाओ। पी वाई क्यूज़ को एनालाइज करो, पी वाई क्यूज़ एनालिसिस करो, ठीक है, ये स्ट्रैटेजी में रखो अपना, पी वाई क्यूज़ एनालाइज करो, नोट्स बनाओ, डिटेल्ड नोट्स आपको बनाना ज़रूरी है, बिकॉज एक बार अच्छे नोट्स बना लिए तो आप बार बार उनको रिवाइज करोगे। फिर उसके बाद आपको मॉक टेस्ट देने हैं। टेस्ट से ही हमें अपना असली पता चलता है कि भाई कितने पानी में हम, कितनी हमारी तैयारी हो रखी है। तो ये अगर चार चीज़ें कर लोगे ना, पी वाई क्यूज एनालिसिस कर लोगे, syllabus एनालिसिस कर लो, अपने नोट्स बना लोगे और मॉक टेस्ट दे लोगे, तो आपकी बहुत सारी चीज़ें जो है आपको क्लियर हो जाएगी। ये अपनी स्ट्रैटेजी में लिख लो, ये चार चीज़ें आपको करनी है, ठीक है। एंड में तो हम भी कराएंगे प्रैक्टिस, आपको टेस्ट वगैरह भी देंगे, बट आपको अभी से तैयारी स्टार्ट करनी है। वहीं पर अगर आप चाहते हो कि आपकी तैयारी आसान हो जाए, आपको कुछ मेहनत, बस पढ़ने की मेहनत करनी पड़े, बाकी और सब रिसोर्सेज कलेक्ट करने में आपको कोई मेहनत ना करनी पड़े, तो आप जो है हमारे बैच का भी यूज़ कर सकते हैं। मेरा ही पर्सनल बैच है, मैं हिस्ट्री पढ़ाती हूँ, अभिमन्यु बैच है हमारा, जो कि अड्डा 247 वेबसाइट पर अवेलेबल है, और इसको जो है आप उसकी वेबसाइट पर जाकर ले सकते हैं। और अगर आप मेरा कूपन कोड आशी ट्वेंटी यूज़ करोगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आपको सी हिस्ट्री के साथ साथ अगर आप कोई जनरल पेपर की भी तैयारी करो, लेट्स से सी ओ क्यू पी इलेवन या सी ओ क्यू पी ट्वेल्व, तो रूद और द्रोणाचार्य बैच भी आप ले सकते हो, उसमें भी आप मेरा कूपन कोड आशी ट्वेंटी जो है यूज़ कर सकते हो। जिन बच्चों को नहीं आप पता है कि कहाँ से आप देखोगे, तो मैं एक बार बता देती हूँ कि आप कैसे जो है जा सकते हैं। अड्डा की वेबसाइट पे जाओगे आप, ठीक है, वहीं पर आप ऑल कोर्सेज पे जाओगे, ऑल कोर्सेज पे जाके आप यहाँ पे U G and P G entrance exam में जाओगे, यहाँ पे आपको सी यू ई टी पी जी दिखाई देगा, सी यू टी पी जी पे जाओगे और सी यू टी पी जी में आपको बैच दिखाई दे रहा होगा, आप इन बैच में जाओगे, ठीक है। इन बैच में जाकर यहाँ पर आप बाय नाउ पे जाओगे, बाय नाउ पे जाकर आप यहाँ पर कूपन कोड लगा सकते हो, ठीक है। कूपन कोड जो मेरा आशी ट्वेंटी है, यहाँ पर आप कूपन कोड लगाओगे, ठीक है, अप्लाई कर दोगे तो यहाँ पर आपको प्राइस जो है कम होता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। और इससे जो है फिर आप पेमेंट कर दोगे तो आपका जो बैच आपको खरीद लिया जाएगा। तो यहाँ पे आप सारे फीचर्स भी देख सकते हो, क्या क्या फीचर्स है, कब क्लासेस जो है थर्टीएथ अगस्त से हमारी स्टार्ट हो रही है, तो आप लोग जो है फटाफट चाहते हो कि कोई भी क्लास मिस ना हो तो आप इसको जो है ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। और वहीं पर बाकी बैचेस भी अवेलेबल, बैचेस बाकी कोर्सेज भी अवेलेबल है। अगर आपको C O Q P eleven, C O Q P twelve में भी प्रिपेयर करो तो आप वहाँ पर भी एडमिशन जो है ले सकते हैं। तो आई होप अब आपको सारी चीज़ें क्लियर हो रही है, बताओ सारी चीज़ें क्लियर हो रही है तो फटाफट से आप सभी को बताना है।
ओके, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी, बट फिर भी अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप मेरे को मेल भी कर सकते हैं। मैं आपको बता रही हूँ आप कहाँ पर आप मुझे मेल कर सकते हो अगर आपका फिर भी कोई डाउट रह जाता है हिस्ट्री से related, at the rate adda two forty seven dot com, ठीक है, ये मेरी मेल आईडी है। अगर आपको कुछ पूछना है बैच से रिलेटेड या फिर किसी भी चीज़ से रिलेटेड तो आप मेरे को जो है मेल भी कर सकते हो। I will definitely revert you back. Okay, तो इतनी चीज़ें क्लियर हो गई, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी जो जो इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको पता होनी चाहिए। CUET PG history का एग्जाम अगर आप देने वाले हो तो आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर लेना, बिकॉज ऐसी और भी वीडियोस जो है आती रहेगी। और अगर आपको कोई सजेशन है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बता सकते हैं। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन आप सब लोग अपना ध्यान रखिए। टाटा, बाय बाय।